राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी एकदम बढ़िया होंगे, मज़े में होंगे और खुश होंगे। तो दोस्तों, अभी चल रहा है अद्रा नक्षत्र, जो कि बहुत को मालूम होगा और बहुत लोगों को नहीं भी मालूम होगा, क्योंकि जो लोग मानते हैं उन लोगों को तो मालूम होगा। तो बस वही नक्षत्र चल रहा है। तो हमारे इधर ना अदरा में खीर बनाया जाता है, सिर्फ खीर ही बनाकर भगवान को पहले भोग लगाया जाता है मंदिर में। तो संडे के दिन ही हमारे ससुराल में, मैके में मम्मी मेरी सासू माँ लोग चढ़ा दी थी, भोग लगवा दी थी। तो फिर बाद में बोली बच्चों को बना करके दे देना। तो फिर दो दिन इधर बच्चों का ही, मेरा बाबू का ही तबीयत ख़राब हो गया तो नहीं बना सके थे। तो आज सोचे चलो बना देते हैं। और अदरा में ना खीर बनाना चाहिए, और बहुत जगह तो दाल पूड़ी सब बनाया जाता है, लेकिन हमारे इधर ना सिर्फ खीर का ही भोग लगता है और आम आम का सीज़न है अभी, तो बस इतना सा ही। तो हम तो बना रहे हैं खीर। तो ये देखिए दूध को ना उबाल लिए हैं पहले, और बस दो तीन मुट्ठी चावल धो के डाल दिए। तो ये चावल खीर वाला ही था, और ना दूध चढ़ा दिए थे तो उबल के भी गिर गया, स्टोव भी गंदा हो गया मेरा, उतना नहीं दिखाया आप लोगों को, बस शॉर्टकट में काट के दिखा रहे हैं। तो स्टोव भी फिर से साफ़ करना पड़ गया था, और बस खीर उधर पक रहा है तो इधर सब्ज़ी काट लेते हैं। सब्ज़ी भी अभी लेकर ही आए हैं ये, एकदम देखिए ताज़ा वाला पटल है। तो आलू और पटल की सब्ज़ी बनाएंगे। तो सब्ज़ी को ना काट के अच्छे से धो के रख लिए हैं सब चीज़, और इधर मेरा खीर भी आधा पूरा एकदम पक ही चुका है। अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा कटा हुआ काजू और बादाम डाल दिए थोड़ा सा एक एक मुट्ठी, और बस इसमें चीनी डाल देंगे, इसको भी अच्छे से मिला के मिक्स करके, और इलायची भी डाल देंगे दो को कूट के, और बस मेरा खीर हो जाएगा एक दो मिनट में पककर तैयार। और इतना सा ही गाढ़ा रखेंगे इसको भी, और ये ना बाद में धीरे धीरे ठंडा होगा तो ये पूरा गाढ़ा हो जाएगा। तो मेरा इधर खीर भी पक गया है। अभी थोड़ा सा इसको दो तीन मिनट और पकाएंगे, चीनी घोलने तक दो तीन मिनट। और बस इधर सब्जी चढ़ा दिए हैं। और मेरा बाबू का ना थोड़ा सा तबीयत अभी ठीक हुआ है, पूरा ठीक तो नहीं हुआ है, लेकिन अभी बहुत ज़्यादा उसको कमज़ोरी वगैरह है, अभी दवाई दे रहे हैं और अच्छे से ठीक नहीं हो रहा है। आज भी स्कूल नहीं भेजे थे उसको। अब देखिए एक दो दिन में कब ठीक होता है। बच्चों को लेके बस यही परेशानी होता है। तो इधर देखिए सब्जी चढ़ा दिए और जीरा डाले थे फ़ोरन में, और थोड़ा सा एक तेज़ पत्ता डाले थे, और अच्छे से वो सब पक गया। सरसों का तेल में डाल दिए थे सब। और उसके बाद ये आलू और पटल डाल दिए हैं। प्याज को अच्छे से आधा प्याज भून गया था, उसके बाद ये आलू पटल डाल दिए हैं, इसको भी भूनेंगे। और शॉर्टकट में ही सब्जी बना रहे हैं, ज़्यादा तामझाम वाला करके नहीं बना रहे हैं, नहीं तो सबसे फर्स्ट में आलू और पटल को अलग से तेल में भून के निकाल के उसके बाद भी मसाला भून कर डाल सकते हैं। तो उसमें थोड़ा सा टाइम है ना ज़्यादा लगता है, तो बस इसी तरह शॉर्टकट में बनाकर तैयार कर रहे हैं सब्जी। तो देखिए ये आलू पटल भी डाल के नमक हल्दी डाल के थोड़ा सा भून लिए तीन चार मिनट। उसके बाद ये अदरक लहसुन और लाल मिर्च का पेस्ट डाल दिए हैं जो पीस कर रखे थे, वो भी डाल के अच्छे से भून लिए हैं। उसके बाद ये टमाटर डाल दिए हैं, थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल देते हैं दो चम्मच, और ये डाल दिए थोड़ा सा सब्ज़ी मसाला, जो मिक्स मसाला आता है वो डाल दिए एक चम्मच। और इन सभी को भी मसालों को अच्छे से भून लेंगे और दो टमाटर डाले हैं थोड़ा सा बड़े साइज़ में। और इन सभी को ना खुले में करके ही दो दो तीन तीन मिनट ऐसे बस भूनते गए हैं। तो भूनते भूनते अच्छा ही पाँच दस मिनट लग गया था ये। और उसके बाद फिर जब भुना गया तो पानी डाल दिए हैं और ढक्कन लगा के दो तीन सीटी लगा लेंगे थोड़ा सा धीमी आंच पे करके। और इधर आटा लगा लेते हैं पूड़ी के लिए क्योंकि खीर बन रहा है तो बस उसके साथ खाने के लिए थोड़ा सा पूड़ी तो होना ही है। और बच्चे हैं तो बच्चों को ना खीर पूड़ी ही पसंद होता है। ऐसे तो सिर्फ़ अद्रा नक्षत्र में खीर ही बनता है हमारे इधर में। तो साथ में खाने के लिए पूड़ी बना लेते हैं, सिर्फ़ एकदम सादा सिंपल वाला पूड़ी। तो ये देखिए आटा लगा लेते हैं और थोड़ा सा कम ही आटा लगाए हैं क्योंकि थोड़ा सा ना चावल भी बनाएँगे। तो बस इसीलिए तो आटा थोड़ा सा ही लगा लिए हैं और बस पूड़ी तलते हैं, बेल के रख लिए हैं उधर, नीचे में बेल रहे हैं और ऊपर में तल रहे हैं क्योंकि स्टोव ना अभी नीचे नहीं उतारे। हम बेल लेंगे और मेरी स्नेहा थोड़ा सा तल देगी, ज़्यादा पूड़ी तो है नहीं। तो सबसे पहला पूड़ी अग्नि देवता को, ब्रह्म देवता को चढ़ा दिए और उसके बाद फिर अब तलते हैं अपने लिए और उसके बाद थाली लगा के दिखाते हैं आप लोगों को। तो हमारा यही था आज का अद्रा नक्षत्र का खाना और आप लोगों के इधर क्या बनता है, कैसे बनता है, ज़रूर से बताइएगा कमेंट में। ये देखिए हमारा पूड़ी एकदम गर्मा गर्म तेल में डालते जाएँगे और बस ये फूलते जाएगा। तो बस इसी तरह सारा पूड़ी तल के निकाल लेंगे और एकदम शॉर्टकट में काट कर दिखाया है आप लोगों को, ज़्यादा कुछ लंबा नहीं रखे हैं। तो बस और अगर ये वीडियो आप लोगों को थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिएगा दोस्तों। और वीडियो अगर फुल वॉच करते हैं अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। ये देखिए हमारी गर्मा गर्म पूड़ी फूल कर तैयार हो गई है छना कर और अब लगाएँगे थाली। तो चलिए सब्ज़ी भी बनकर रेडी हो चुका है। खोले थे एक बार उसको मिक्स कर लिए थे सब्ज़ी को। धनिया पत्ती सब नहीं मिलाए हैं अभी। तो ये देखिए हमारा सब्ज़ी बनकर तैयार है और दो चार ना आलू इसमें मैश कर दिए, थोड़ा सा रस गाढ़ा हो जाए और धनिया पत्ती डाल दिए हैं और सब मिक्स कर देंगे। और ये बहुत अच्छे से सब्ज़ी कुकर में झटपट से बनने वाली और अच्छा सा टेस्टी भी बनता है सब्ज़ी कुकर में। ये देखिए निकालते हैं और इसके साथ खीर ये भी पककर तैयार है और देखिए इतना गाढ़ा हुआ है। और ये ना अभी थोड़ा सा गर्म ही है और भी थोड़ा ये गाढ़ा हो जाएगा जब पूरा अच्छे से ठंडा होगा तो। तो हमारा आद्रा नक्षत्र का ये खीर बनकर तैयार हो गया और ये पूड़ी तो हमारे यही है थाली। और आप लोग भी लीजिए, खा लीजिए, भगवान को तो भोग नहीं लगाते हैं, बस ऐसे प्रणाम करके खा लेते हैं। तो ये देखिए हमारा खाना बनकर हो गया तैयार। तो इधर चावल चढ़ा दिए हैं दोस्तों, हमारा पूड़ी इधर बन गया है तो चावल भी थोड़ा सा बना रहे हैं। तो कैसी लगी आप लोगों को वीडियो? और तो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर से, बाय बाय, राधे राधे।